नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजेश और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Jyotish Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं कि राहु का जो राशि परिवर्तन मीन राशि में होने वाला है, जो कि 18 साल के बाद होगा 30 अक्टूबर 2023 को। इसका जो है वो सिंह राशि वालों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, क्या अच्छा होने वाला है, क्या बुरा होने वाला है, उसके बारे में हम विस्तृत चर्चा करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो मैं बताना चाहूँगा 30 अक्टूबर 2023 से राहु का मेष राशि में परिवर्तन होने वाला है, मेष राशि से मीन राशि में परिवर्तन होने वाला है। राहु का ये गोचर होने के साथ साथ जो है केतु का भी गोचर होगा, जो कि कन्या राशि में होगा। ये गोचर जो है वो 18 महीने के लिए रहने वाला है। तो ये गोचर जो है वो 30 अक्टूबर 2023 से 30 मई 2025 तक होगा, जिसमें राहु देव मीन राशि में रहने वाले हैं और केतु देव जो है वो कन्या राशि में रहेंगे। अब राहु के बारे में बताना चाहूँगा कि जिनकी भी राशि में राहु प्रबल होते हैं, ऐसे लोग बहुत ज़्यादा चालाक, तीक्ष्ण बुद्धि के होते हैं और इन्हें जो है कॉपी कैट कहा जाता है। ये हर चीज़ को कॉपी करने में माहिर होते हैं। तो ये ऐसा ही बिजनेस कोई चूज़ करते हैं जिसमें ये ओरिजिनल प्रोडक्ट्स की जो है कॉपी बना के मार्केट में बेचें या कुछ भी ऐसा कॉपी से रिलेटेड काम ही करते हैं, जिसमें इनको सफलता भी बहुत मिलती है। और जो लोग जिनकी कुंडली में केतु प्रबल होता है, जिनकी राशि में केतु प्रबल होते हैं, उनके अंदर एक अलग से इंट्यूशन पावर होती है। उन्हें आने वाली स्थिति का पहले से ही आभास हो जाता है। उन्हें ये पता चल जाता है कि अगर ये बिज़नेस वो शुरू करने वाले हैं तो उसमें क्या फ़ायदा मिलेगा, क्या नुकसान होगा, आगे टेक्नोलॉजी कितनी चेंज होगी। या नौकरी पेशा लोग जो है पूरे फ्यूचर की प्लानिंग करके चलते हैं और उन्हें पता होता है कि फ्यूचर में क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं, तो उसके हिसाब से वो प्रिपेयर रहते हैं। तो मैं बताना चाहूँगा कि जब 23 अक्टूबर 2023 को राहु देव जो है वो मीन राशि में आएंगे, तो इस राशि परिवर्तन का अच्छा और बुरा दोनों तरह का असर जो है सिंह राशि पे पड़ने वाला है। दोनों तरह के परिणाम उन्हें मिलेंगे। स्वास्थ्य के हिसाब से देखा जाए तो उन्हें बुरा रिजल्ट मिलेगा, परंतु धन के हिसाब से अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है सिंह राशि वालों को। ये समय जो है धन के हिसाब से सर्वोत्तम रहने वाला है और इसमें आपको काफ़ी धन लाभ मिलेगा। वैसे भी सिंह राशि वालों के ऊपर तो शनिदेव के बुरे प्रभाव का असर है ही, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान चल रहे हैं। नौकरी सही नहीं चल रही है, व्यापार में भी उनके समस्या आ रही है, परिवार वालों से बन नहीं रही है, तो ये सारी समस्या उनके साथ पहले से चली आ रही है। बट इससे जो है इस राहु के राशि परिवर्तन से उन्हें कुछ ना कुछ धन के क्षेत्र में तो फ़ायदा होकर ही होकर ही रहेगा। परंतु राहु ग्रह का ये जो परिवर्तन है आपको धन लाभ लाभ तो देगा ही देगा, धन संबंधी समस्या तो आपकी दूर होती दिख ही रही है, बट हेल्थ के मामले में बात करें तो सिंह राशि वालों को समस्या हो सकती है। तो आपको थोड़ा सा इस जगह पे ध्यान देना है। हो सकता है पाइल से रिलेटेड कोई समस्या हो जाए, या हो सकता है बुरे सपने आने लगे, पिता की हेल्थ को लेकर आप परेशान रहे, या पिता से आपके मतभेद भी हो सकते हैं इस बीच।
तो आपको इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखना है कि किसी भी तरह की हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो उसका तुरंत उपाय करें, उससे तुरंत निजात पाएँ, ताकि आपको किसी भी तरह की कोई समस्या ना हो, ठीक है, इस राशि परिवर्तन में जो कि आपको हो सकती है इन 18 महीनों के दौरान में। तो आगे मैं बात कर आपके धन भाव के बारे में, ये जो गोचर है काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि आपको धन लाभ के बहुत बड़े योग हैं। कोई बड़ी डील हो सकती है, या हो सकता है कि आप किसी स्त्री के नाम से या किसी स्त्री की सलाह पर अगर आप कोई बिजनेस शुरू करेंगे, कोई काम शुरू करेंगे, तो उसमें आपको सफलता मिलने के पूरे योग हैं। बाकी राहु के इस गोचर काल में पूरे 18 महीने तक किसी स्त्री के कारण आपको धन लाभ बहुत अच्छा हो सकता है। करियर में भी वृद्धि के योग हैं। तो भले ही आपके ऊपर शनि के शनिदेव के बुरे प्रभाव पड़ रहे हों, बट ये जो गोचर है ये आपको आपकी धन लाभ की स्थिति में लेके जाएगा और आपको कहीं ना कहीं आपकी जो धन से रिलेटेड समस्याएं हैं वो सारी ख़त्म होती दिख रही है। यहाँ पर कोई एक स्त्री जो है, हो सकता है वो आपकी पत्नी हो या आपकी माता हो, उनकी वजह से आपको बहुत अच्छा परिणाम जो है 18 महीनों तक मिलेगा। और ऐसे योग हैं कि उनके एडवाइस से, उनकी सलाह से या उनके नाम से आप जो कुछ भी काम करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी और उसमें अच्छे खासे धन लाभ होने के योग हैं। और बताना चाहूँगा जो लोग विदेश में रहते हैं उनके लिए स्थिति थोड़ी सी ख़राब है, क्योंकि हो सकता है उनको कोई सरकारी नोटिस आ जाए जिससे उन्हें किसी कारणवश जो है इंडिया वापस आना पड़े, या हो सकता है उनका पीआर कैंसिल हो जाए, वीज़ा कैंसिल हो जाए, ठीक है। और ये सारी समस्याएं जो विदेशों में लोग रह रहे हैं उनको हो सकती है। बाकी अगर बात करें तो आपको अचानक से जो है भूमि का लाभ मिल सकता है, हो सकता है आपको पैतृक संपत्ति कोई मिल जाए, ठीक है, या कोई आपकी डील फंसी हो भूमि को लेके जिसमें आपको नुकसान हो रहा था, ठीक है, तो वहाँ पे आपको फ़ायदा मिल सकता है। गवर्नमेंट आपकी कोई प्रॉपर्टी जो है वो एक्वायर कर ले जिसका अच्छा खासा आपको एक मुआवजा मिल जाए। तो ये चीज़ें हो सकती हैं कि इन अट्ठारह महीनों में हो और आपको उसका फ़ायदा मिले। अगर आप कोई भूमि खरीदने जा रहे हैं, ठीक है, तो वहाँ पे आपकी डील बहुत अच्छी बनती दिख रही है, आपको हो सकता है कम पैसों में ही बहुत अच्छी प्रॉपर्टी जो है वो मिल जाए। तो इस तरह का मिला जुला परिवर्तन रहने वाला है सिंह राशि के ऊपर राहु के मीन राशि परिवर्तन का। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पे जितने भी वीडियोस हमारे व्यूअर्स देख रहे हैं वो वीडियोस तो देखते हैं बट वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, जिससे उनको आने वाले जो वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन नहीं मिलता है। तो अगर आपको वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो आप बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन मिले। बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।